हलो जी कैसे हैं आप लोग वही सिग्रेट रेसीव में आप सब का स्वागत है और आज भी मैं एक ट्रिक के साथ आई हूँ वह चावल का आटे का ट्रिक भला घर में चावल का आटा कैसे बन सकता है कोई चपकी थोड़ी घर पे खोल के रखा पर बन सकता है बहुत आसान तरी चावल का आटा की तैयारी में शुरू कर देते हैं भीगोने से लेकर सारा चीज मैंने दिखाया इसलिए प्लीज पूरा वीडियो देखे और अगर पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए जी चलिए चल्दी से बनाते हैं चावल का आटा आप लोग देख लीजे मैंने यहां पर अरवा चावल एक कटोरी भर की लिया है और यह सेला चावल है जो की आधा कटोरी यह दोनों चावल मिला कर अगर हम चावल का आटा बनाते हैं तो यकीन मानी यह बहुत टेस्ट आता है खेर बजार में तो स्रिफ अरवा चावल का ह पानी शायद मिलता होगा चली इन्हें अच्छे से वाश कर लेते हैं चावल को मैंने तीन से चार बर वाश किया है और इस समय मुझे पानी डालके कम से कम दो दिन के लिए नहीं भीगोना है फिलहाल मैं एक दिन के लिए में भीगो के फिस मिलती हूँ आप से लोगे संग आज देख लिए यह दूसरा दिन है चावल का और जाड़े का मौसम है इसलिए पानी उतना खराब नहीं होता है पर गर्मी के मौसम में थोड़ा पानी खराब हो जाता है इसलिए जरूर दूसरे दिन में भी चावल का पानी बदल दे चलिए इसको बदल के फिर दूसरे द आप लोग देख ले मैंने एक छन्नी में इसको डाल के रखा चावल को और इसको जो है लगभख एक घंटे के लिए मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं चावल काटा मैं कैसे पीसूंगी मैं दिखाऊंगी चलिए एक घंटा हो गया है और आप देख सकते मैंने यहां पे एक कपड़ा बिछा लिया है और इस कपड़े में मैं इस चावल को फैला दूँगी यह देखिए फैलाने से मेरे हाथ में कितना पानी है यह पानी ना हो तक तक इसका इंतजार कर लेंगे कम से कम यह तीन से चार घंटा लग जाता है और बस उसके बाद मिलते हैं यह लगभग चार घंटा हो गया है इसे मैंने फैला के रखने का देख लीजिए मेरे हाथ बिलकुछ सूखा है मुझे इसी तरह ही सूखा चाहिए चलिए आप इनको हम लोग पीसने की प्रोसेस में चलते हैं आप लोग देख लिए मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है और थोड़ा सा गैपिंग रखे चलिए मिए बीस लेते हैं आप लोग एक बर इस तरह के चन्नी जरूर ले ले जैसे कि आटा चानने वाला जो चन्नी होता वो होने से भी चलेगा और यह देख लीजि यह देखिए यह बिलकुल अच्छे से आटा बन के त्यार है और यह दाना है इसको फिर से मैं वाकी के चावलों के साँ इसको पीस होंगी पीसने का तरीका यही रहेगा चानेंगे भी इससे तरह चलिए पीस कर मिलते हैं यह रहा आप लोग के लिए चावल का आटा और इस दूप में इसको फैला दे एक कपड़े में तो वह सूख जाएगा और या फिर कढ़ाई में अगर जल्दी है और आपको स्टोर करके रख के कहीं जाना है तो मैं कहूंगी कि कढ़ाई में इसको दो से तीन मिनिट के लिए इसको रोस्ट कर लीजिए और या फिर इसको एक नमी है थोड़ी से वह नमी भी इसकी खतम हो जाती है खैर मेरी रेसिपी अगर आप सब को पसंद आ रही हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए तो फिर मैं मिलूंगी दूसरे रेसिपी के साथ आज के लिए बाई